हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक से बढ़कर एक टिप्स की वीडियो। आज आप लोग को इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने और देखने के लिए मिलेगा, तो मेरे वीडियो पे इन तक बने रहिएगा। अगर आज की टिप्स की वीडियो आप लोग को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए एक से बढ़कर एक न्यू टिप्स की वीडियो को हम देख लेते हैं। आज की मेरी पहली टिप्स की वीडियो है फ्रेंड, इस तरह से छतरी को लेकर ये लगा रहता है, इसमें ये बांधने के लिए इसे हम इस तरह से बांध के रखते हैं तो हमारी छतरी देखने में अच्छी लगती है। कभी-कभी क्या होता है कि इसमें की इलास्टिक खराब हो जाती है तो ये इस तरह से इसे बिखर जाता है। इस तरह से इसमें की इलास्टिक खराब हो गई है। चलिए मैं आज आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल टिप्स की वीडियो लेकर आई हूँ, जिससे आप लोग अपने छतरी को एकदम क्लीन रख सकते हैं और साथ ही अपने छतरी को अच्छे से ऑर्गेनाइज भी कर सकते हैं। और यहाँ पे छतरी की इलास्टिक खराब हो गई है तो इसके लिए हमें यहाँ पे लेना है एक रबड़ बैंड। तो इस तरह से हमें इसे फोल्ड करके यहाँ पे रबड़ बैंड को लगा देना है। चलिए देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने रबड़ बैंड इस तरह से छतरी में सेट कर दिया है। तो इस तरह से आप लोग अपने छतरी को अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और हमारी छतरी अच्छे से क्लीन रहे, गंदी ना हो, इसके लिए हमें क्या करना है चलिए वो भी देख लेते हैं। इसके लिए हमें यहाँ पे लेना है इस तरह से पुराना सॉक्स। तो पुराना सॉक्स तो हर किसी के पास होता है फ्रेंड, जिसे आप लोग इसे कबाड़ समझकर फेंक देते हैं। तो आप लोग इस तरह से छतरी को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, आपकी छतरी क्लीन रहेगी, गंदी नहीं होगी। तो चलिए मैं आप लोग को छतरी को अच्छे से सॉक्स में ऑर्गेनाइज करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने पुराना सॉक्स को इस तरह से रबड़ बैंड लगा के सॉक्स को अच्छे से छतरी में पहना दिया है। तो इस तरह से आप लोग अपने छतरी को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, आपकी छतरी बिल्कुल गंदी नहीं होगी। और जहाँ भी आप लोग इस तरह से छतरी को रखेंगे, छतरी देखने में भी अच्छी लगेगी। तो आई होप फ्रेंड यह टिप्स आप लोग को पसंद आई होगी। तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये ऐसे ही चलते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। अगली टिप्स की मेरी वीडियो है फ्रेंड, इस तरह से साड़ी और सेफ्टी पिन को लेकर। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा जब हम लोग साड़ी बियर करते हैं तो इसमें पल्लू ज़रूर बनाते हैं। पल्लू बनाते हैं तो उसमें हम सिंपली ऐसे ही जब हम सेफ्टी पिन को लगा लेते हैं तो ये इधर आ जाता है पल्लू। तो आज इसके लिए मैं बहुत ही यूजफुल टिप्स लेकर आई हूँ फ्रेंड। अगर आप लोग इस तरह से सिंपली सेफ्टी पिन को लगा लेते हैं, आपके पल्लू हंस के फट जाता है। तो आज इसके लिए मैं बहुत यूजफुल टिप्स लेकर आई हूँ फ्रेंड। इस तरह से आप लोग जिसे बिंदी के पत्ते को फेंक देते हैं, वही बिंदी के पत्ता हमें यहाँ पे ले लेना है, क्योंकि अब बहुत ही मजबूत होता है इसका पेपर। उस तरह हम सिंपली कोई पेपर लेते हैं तो वो फट जाता है या बहुत ही स्ट्रांग होता है। तो इसके लिए यहाँ पे हमें इस तरह से बिंदी का ही पेपर लेना है। तो उसके बाद हमें क्या करना है, इसमें से छोटे छोटे पीस में हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पे हमें सिंपली एक ही साड़ी में लगाना है। पेपर को कट करने के बाद अब इस तरह से हमें लेना है सेफ्टी पिन को। हमें इस तरह से अच्छे से पेपर में लगा लेना है। अब हमें इस तरह से पेपर को सेफ्टी पिन में साइड में कर देना है। अब इस तरह से अगर आप लोग पल्लू में सेफ्टी पिन को लगाएंगे तो आपका पल्लू बिल्कुल नहीं फटेगा, क्योंकि पेपर के पीछे हमारा पल्लू जाएगा नहीं तो हमारी साड़ी फटेगी नहीं। अब चलिए मैं आप लोगों को इसे लगा कर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैं एग्जाम्पल आपको देकर बता रही हूँ। जिस तरह से ये हमारा पल्लू है, अब पल्लू में हमें अब सेफ्टी पिन को लगाना है तो पीछे के साइड से हमें लगाना रहता है। तो इस तरह से हम जैसे पीछे के साइड से इसे लगाएंगे तो ये देखिए अब इधर हमारी साड़ी बिल्कुल नहीं जाएगी। ये चाहे जितना हम पल्लू हमारा खींचेगा इस तरह से हमारी साड़ी नहीं फटेगी। और इस तरह से हमारा थोड़ा सा भी पल्लू अगर खिंच जाता है तो हमारी साड़ी फट जाती है सेफ्टी पिन से। तो यह बहुत ही यूजफुल टिप्स है। अगर आप लोग साड़ी बियर करते हैं, चुन्नी ओढ़नी कुछ भी अगर बियर करते हैं तो इस तरह से आप लोग अपने चुन्नी और इस तरह से साड़ी के पल्लू को बचा सकते हैं फटने से। तो यह बहुत ही यूजफुल टिप्स। तो फ्रेंड इस तरह से छोटे छोटे टिप्स से आप लोग अपने काम को आसान कर सकते हैं और अपना सारा पैसा भी बचा सकते हैं। I hope friend यह भी टिप्स आप लोग को पसंद आई होगी। अगली टिप्स की मेरी वीडियो फ्रेंड इस तरह से पुराने चूड़ी कंगन को लेकर, जिसे आप लोग इसे कबाड़ समझ के पुरानी चूड़ी को फेंक देते हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल टिप्स की वीडियो लेकर आई हूँ। जिस तो चलिए देख लेते हैं पुरानी चूड़ी को हम किस चीज़ में यूज करने वाले हैं। इस तरह से हमें फ्रेंड चूड़ी को ले लेना है। आज मैं आप लोगों को चूड़ी को दो तरह से इसे हैंग करने का बेस्ट तरीका बताऊंगी। अगर आप लोग को सिंपली जल्दी में अगर हैंगर बना के तैयार करना है तो इस तरह से आप लोग को सेफ्टी पिन लेना है और इस तरह से सेफ्टी पिन को चूड़ी में लगा देना है। तो इस तरह से आपका एक हैंग बन के ये तैयार हो जाएगा। इसी तरह से आप लोग को जितना बड़ा इसे बनाना है उतना बड़ा आप लोग यहाँ पे बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने सेफ्टी पिन को इस तरह से लगा लिया है। जैसे आप लोग के पास इस तरह से क्लेचर है तो इसमें क्लेचर लगा सकते हैं। इस तरह से जैसे हम लोग रबड़ बैंड अपने बाल में लगाते हैं तो अगर ऐसे ही हम इसे रख देते हैं तो इधर उधर ये हमारी रबड़ बैंड बिखरी रहती है, जिसके लिए हमें यहाँ पे लेना है एक सेफ्टी पिन और सारे रबड़ बैंड को हमें इस तरह से सेफ्टी पिन के अंदर फिल कर लेना है। और फिल करने के बाद इस तरह से हमें चूड़ी में इसे भी अच्छे से हैंग कर देना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आप लोग सिंपली हैंग बना के तैयार कर सकते हैं। अब इस तरह से इसे कहीं पर भी आप लोग टांग सकते हैं। तो इस तरह से देखने में भी अच्छा लगेगा जहाँ पर भी आप लोग इस तरह से हैंग कर देंगे। तो चलिए एक तरह से मैं आप लोगों को और दिखाती हूँ बना करके। अगर आप लोग यहाँ पे सेफ्टी पिन नहीं लगाना चाहते हैं तो इस तरह से आप लोग इसमें टेप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने टेप में इस तरह से चूड़ी को जॉइंट कर दिया है। इसे चूड़ी को जॉइंट करने के बाद इसमें भी इस तरह से क्लेचर को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। इस तरह से रबड़ बैंड है तो इसको भी इसमें लगा सकते हैं। फ्रेंड, पुरानी चूड़ी को ना फेंक करके इस तरह से आप लोग अपने काम में यूज ला सकते हैं। या बहुत ही यूजफुल टिप्स है, आप लोग देख ही सकते हैं कि कितना अच्छा लग रहा है देखने के बाद। जहाँ भी आप लोग इसे टांग देंगे अच्छा भी लगेगा देखने में और साथ ही आपका यह सामान अच्छे से ऑर्गेनाइज भी रहेगा। जब कभी भी आप लोग को इसमें से सेफ्टी पिन लेना है या क्लेचर लेना है या रबड़ बैंड लेना है, यानी इसमें कुछ भी आप लोग लगा सकते हैं। इसी तरह से बहुत सारा बड़ा से बना करके आप लोग इसमें सामान को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। जहाँ पर भी आपको इसे हैंग करना है, वहाँ पे आप लोग इसे आसानी से हैंग कर सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड यह भी टिप्स और ट्रिक आप लोग को पसंद आई होगी। ये ऐसे ही चलते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। अगली टिप्स है मेरी फ्रेंड इस तरह से अदरक को लेकर। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा अदरक में कहीं कहीं मिट्टी लगी रहती है, कहीं कहीं काला दिखता है, ख़राब रहता है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे लेना है इस तरह से स्पून। तो स्पून से आप लोग आसानी से अदरक को अच्छे से छील सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे इस तरह से आसानी से आप लोग इधर से छील सकते हैं और बीच में आप लोग को जैसे इसे छीलना है तो इधर से आप लोग इसके बीच से भी मिट्टी को निकाल सकते हैं। तो यह बहुत ही यूजफुल टिप्स है फ्रेंड। एक स्पून की हेल्प से आप लोग अदरक को अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप लोग नाइफ़ को अगर यूज करते हैं तो नाइफ़ से ये अदरक हमारे कट जाती है। तो इस तरह से आप लोग एक स्पून की हेल्प से अदरक को अच्छे से छील सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमारी अदरक अच्छे से एक स्पून के हेल्प से छील के तैयार हो गई है और बीच बीच साइड साइड में से जहाँ से भी आपको इसे छीलना है इस तरह से एक स्पून की हेल्प से आप लोग अदरक को छील सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड यह भी टिप्स आप लोग को पसंद आई होगी। चलिए ऐसे ही चलते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। अगली टिप्स की मेरी वीडियो है फ्रेंड इस तरह से क्लोथ वाली क्लिप को लेकर। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा हम ऐसे ही क्लिप को रख देते हैं तो ये बहुत सारा जगह लेती है और जहाँ भी देखें वहाँ इधर उधर ये बिखरी रहती है। इसे हमें अच्छे से ऑर्गेनाइज करने के लिए क्या करना है फ्रेंड, यहाँ पे हमें लेना है इस तरह से प्रेशर कुकर वाली रबड़। आप लोग के पास अगर इस तरह से प्रेशर कुकर की रबड़ ख़राब हो जाती है तो आप लोग उसे फेंक देते हैं। फ्रेंड इस तरह से इसे ना फेंक करके आप लोग इस तरह से क्लिप को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने क्लिप को अच्छे से ऑर्गेनाइज कर दिया है रबड़ में। तो इस तरह से आप लोग जहाँ कहीं भी आप लोग इसे हैंग करना चाहते हैं तो इसे हैंग भी कर सकते हैं या ऐसे ही रखना चाहते हैं तो ऐसे ही रख सकते हैं। इस तरह से आपका क्लिप कहीं गुम होने का भी डर नहीं रहेगा। तो इस आई होप फ्रेंड यह भी टिप्स आप लोग को पसंद आई होगी। तो चलिए ऐसे ही चलते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। ये टिप्स की मेरी वीडियो है फ्रेंड इस तरह से फ्रिज को लेकर। अगर आप लोग फ्रिज में कम जगह है तो इसमें आप लोग कोई चीज़ ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं, स्टोर करना चाहते हैं फ्रेंड, जैसे आप लोग को कोई चीज़ यहाँ पे अगर स्टोर करना है तो इस तरह से पैकेट को लगाकर आप लोग इसमें कर सकते हैं। इसे स्टोर करने के लिए फ्रेंड इस तरह से आपको लेना है क्लोथ वाली क्लिप।
तो इस तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक आप लोग कोई भी सामान इसमें स्टोर कर सकते हैं। तो यह बहुत ही यूजफुल टिप्स है फ्रेंड, आप लोग छोटे से फ्रिज में बहुत सारा सामान इसमें स्टोर कर सकते हैं। आपके दिमाग में ये बात चल रही होगी, जब इसमें हम यहाँ पे कोई चीज़ अगर स्टोर करेंगे तो इसे बंद करने में हमें प्रॉब्लम होगी, तो बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए मैं आप लोग को इसे बंद करके दिखाती हूँ। यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड, हमारी फ्रिज अच्छे से ये बंद हो गई है, बिल्कुल ये खुली नहीं है। तो यह बहुत ही यूजफुल टिप्स है फ्रेंड्स। इस तरह से फ्रेंड्स आप लोग छोटे से फ्रिज में बहुत सारा सामान आप लोग स्टोर कर सकते हैं। सॉस की बोतल हुई, कुछ भी अगर आप लोग को इसमें लगाना है तो यहाँ से लेके यहाँ तक इसमें भी लगा सकते हैं, नीचे लगा सकते हैं। आई होप फ्रेंड छोटे से फ्रिज में इस तरह से सामान स्टोर करने का यह बेस्ट आइडिया आप लोग को पसंद आया होगा। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो ऐसे ही एक से बढ़कर एक न्यू टिप्स के साथ फिर thanks for watching.